इधर मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री का चयन होने के बाद नेताओं की प्रतिक्रिया भी आने लगी। मध्य प्रदेश गौ संवर्धन बोर्ड कार्य समिति के अध्यक्ष स्वामी Akhileshwaranand Giri ने हाईकमान के निर्णय को सही बताया। INH से चर्चा में उन्होंने कहा कि मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाकर केंद्रीय नेतृत्व ने सभी समाज को साध लिया। वहीं जातीय स्तर पर OBC समाज को सम्मान दिया। Akhileshwaranand Giri ने हमारे जबलपुर संवाददाता संजय साहू से क्या कहा है, इसके अलावा आपको सुनवाते हैं।
मध्य प्रदेश में नए मुख्यमंत्री का चयन हो गया है और इस पर क्या प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं, इसको लेकर हमारे साथ मौजूद है मध्य प्रदेश गौ संवर्धन बोर्ड कार्य समिति के अध्यक्ष स्वामी अखिलेश्वरानंद जी महाराज। हम उनसे चर्चा करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे। सर, जिस प्रकार से चयन हुआ है, क्या लगता है आपको, क्या रूपरेखा रही होगी? चूंकि नए मुख्यमंत्री बने हैं मोहन यादव, ज़्यादा लोगों के बीच में भी नहीं रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी की जो आइडियोलॉजी है उसमें सबसे प्रमुख बात यह है कि वो सामाजिक समरसता के पक्षधर हैं और मध्य प्रदेश में नए मुख्यमंत्री का जो चयन हुआ है और इसके साथ साथ दो उप मुख्यमंत्री भी बनाए गए हैं और एक स्पीकर भी बनाए गए हैं। अगर हम उन व्यक्तियों के बारे में विचार करें तो भारतीय जनता पार्टी ने अपनी आइडियोलॉजी के हिसाब से और जो शीर्ष नेतृत्व है और जो भारतीय जनता पार्टी के विधायकगण जीत करके आए, उन्होंने सर्वसम्मति से जो बारी बारी से निर्णय लिया है सबके बारे में, उसमें ऐसा कहा जा सकता है कि जातीय समीकरण दिखाई पड़ रहा है और सामाजिक समरसता का एक स्वर जो उभर करके सामने आया है वो इस मध्य प्रदेश के लिए और देश के लिए बड़ा महत्वपूर्ण संदेश बनता है।
ये थे स्वामी अखिलेश्वरानंद गिरी महाराज, जिन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि कुछ नया करेंगे और साथ में उन्होंने गौवंश की भी बात की है। जबलपुर से हमारे सहयोगी अनूप लाल के साथ Sanjay Sahu, I N S twenty four into seven.